Welcome back. तो आज अपन कर रहे हैं करंट इलेक्ट्रिसिटी का। कल एक क्वेश्चन होमवर्क दिया था, इसको पहले डिस्कस करेंगे, फिर अपन करेंगे पैरेलल में अगर आपने बैटरी लगा दी तो उसका इक्विवेलेंट ईएमएफ और इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगा, ये पूरा का पूरा डिराइव करेंगे क्योंकि आपके NCERT में ये डेरिवेशन दिया हुआ है। ठीक है, तो चैप्टर आई होप आप पुराना पूरा पढ़ रहे हैं। अगर आपने पुराना लेक्चर कोई नहीं देखा है, आप डायरेक्ट इस वीडियो पर आए हैं तो मैं आपको बता दूं कि इससे पहले करंट इलेक्ट्रिसिटी के दो तीन लेक्चर हो चुके हैं जिसका वीडियो आपको यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगा। आप प्लेलिस्ट भी जा करके देख सकते हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको पूरी की पूरी प्लेलिस्ट Class 12th physics की मिल जाएगी। आगे बढ़ते हैं यहाँ पर। तो भैया इसमें सिंपल सी बात है, तीनों पैरेलल में है। तीनों किसमें है? पैरेलल में। पता चला कि नहीं? कैसे इस क्वेश्चन को कैसे करोगे? जैसे मान लो इस पॉइंट को ए, तो ये पॉइंट भी क्या हो गया? ए, क्योंकि सेम वायर से जुड़ा है, पोटेंशियल कोई ड्रॉप है ही नहीं। ये पॉइंट बी, तो ये पॉइंट भी बी। अब देखो ये एक पॉइंट ए और ये एक पॉइंट बी, ये ए से बैटरी जुड़ी हुई है और एक बी से बैटरी जुड़ी हुई है, ठीक है, ऐसे 30 वोल्ट की। अब बताओ ये रेजिस्टेंस किसके बीच में है? ए और बी। ये रेजिस्टेंस किसके बीच में है? ए और बी। ये रेजिस्टेंस किसके बीच में है? ए और बी। तो तीनों किसमें हो गए? पैरेलल में। तो 30 30 30, तो इनका इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा? 10। तो अब I is equal to V by R, I is equal to V by R। Zero ने जीरो को बेरहमी से मार डाला, आंसर आ गया 3 एम्पियर। इतना इजी क्वेश्चन था बट आप लोग नहीं कर पाए। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब अपन निकालेंगे equivalent EMF and equivalent resistance for parallel combination, parallel combination, ठीक है। जल्दी से स्टार्ट करते हैं। NCERT में दिया हुआ है आपका डेरिवेशन। तो अपन पैरेलल में बैटरी लगा लेते हैं। भैया ये देखो, ये एक बैटरी और उसका internal resistance R1, E1 R1, E2 R2, दो के लिए करते हैं अभी, है ना। फिर जितना भी होगा आगे अपन ऐड करते जाएंगे, जनरलाइज कर देंगे इसको, ठीक है। फिर ठीक है, क्या कुछ कहो ना, कहते क्यों नहीं? चलो यहाँ मान लेना करंट आ रहा है आई और इसके टोटल अबाउट पोटेंशियल ड्रॉप जो है यहाँ और यहाँ के अबाउट पोटेंशियल ड्रॉप है वो कितना है? V, ठीक है। इधर देखो, ठीक है, अपन क्या मान रहे हैं कि इस पूरे दोनों के कॉम्बिनेशन में टोटल जो करंट आ रहा है वो आई और टोटल इसके टोटल एंड में ये वाला एंड ए और ये वाला end B, total potential drop जो है वो कितना है? V। अब अपन क्या चाहते हैं कि इन दो बैटरी के जगह सिर्फ एक बैटरी लगाएं और सर्किट में कोई चेंज ना आए। मतलब पहले टोटल जितना पोटेंशियल डिफरेंस था अभी भी वही रहे, पहले जो करंट आई जा रहा था बाद में भी वही जाए। तो इन दोनों की जगह अपन ने एक बैटरी लगाई तो उसका एक ईएमएफ आएगा ई इक्विवेलेंट और उसका एक रेजिस्टेंस आएगा आर इक्विवेलेंट। बात समझ में आई? और टोटल करंट कितना जा रहा था पहले? आई, तो अभी भी कितना जाना चाहिए? आई। पहले टोटल ए और बी के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना था? वी।
अभी भी कितना होना चाहिए?
We
V। Is that clear? बस अब अपन को इक्वेशन लिखनी है और कुछ भी नहीं, ठीक है। अब देखो इधर, इधर देखो, अरे भाई पहले देख लो, बाद में बना लेना, पहले समझ लो, है ना। ये वीडियो कहाँ जा रहा है? कहीं नहीं जा रहा है, यूट्यूब में जा रहा है, है ना। तो वहां पर से देख के बना लेना, पॉज कर करके कम से कम एक दो व्यूज आ जाएंगे, है ना। इधर
कुछ भी सारे को व्यूज पे ही खत्म हो। और
अब इधर देखो, ये I करंट आ रहा है, मान लिया यहाँ I1 गया, यहाँ I2, तो आप ये बात कह सकते हो कि I is equal to I1 plus I2, बोल सकते हो।
हाँ।
चलो अब चाहे मैं ऊपर वाले रास्ते से जाऊं चाहे नीचे वाले से, पोटेंशियल ड्रॉप तो भी आना चाहिए, क्योंकि दोनों का एंड तो सेम पॉइंट से जुड़ा हुआ है। तो पैरेलल में क्या सेम होता है? वोल्टेज, वोल्टेज, है ना। तो दोनों में वोल्टेज सेम होता है। तो फटाक से पोटेंशियल ड्रॉप, यहां पर पोटेंशियल ड्रॉप कितना आ जाएगा? E1 minus I1 R1, ये पोटेंशियल ड्रॉप आ जाएगा टोटल कितना आ जाएगा? E1 minus I1 R1, और उतना ही पोटेंशियल ड्रॉप इसमें आएगा टोटल। टोटल यहां और यहां के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा? E2 minus I2 R2, E2 minus I2 R2, और ये भी किसके बराबर? V, ये भी किसके बराबर? V। बात समझ में आई? चाहे मैं यहां से जाऊं पोटेंशियल ड्रॉप तो टोटल कितना है? V, चाहे मैं नीचे से जाऊं टोटल पोटेंशियल ड्रॉप कितना है? V। और यहां पर मैं लिखूंगा तो क्या आ जाएगा? E equivalent minus I R equivalent, ये किसके बराबर है? V। Is that clear? पक्का पक्का, ठीक है। अब करना कुछ नहीं है, यहां से I1 I2 की वैल्यू को कहां पुट कर देना है? ये वाले इक्वेशन में पुट कर देना है। देखो ये भी उसी तरीके से चल रहा है सिमिलरली, जो डिवाइड हो रहा है, पहला step draw diagram, step two जो डिवाइड हो रहा है उसको डिवाइड कर दो, है ना। स्टेप थ्री जो भी फॉर्मूला है सब में लगा दो, जैसे कैपेसिटेंस वाले में C is equal to Q by V लगाए, ओम्स लॉ रेजिस्टेंस वाले में ओम्स लॉ लगाए, और यहाँ पर क्या लगा रहे हैं? नेट पोटेंशियल ड्रॉप का, क्योंकि सब में V सेम है तो सब में V। एक बार याद करने के लिए रफली देखो वो स्टेप्स, Sourabh Sir के स्टेप्स हर जगह लग जा रहे हैं, है ना। कौन है ये Sourabh Sir? चलो ठीक है, तो यहां से I1 की वैल्यू उठाऊं, यहां से I2 की, और यहां पर पुट कर दूं, ठीक है। तो देखो I की वैल्यू कितनी आ गई, I1 के जगह मैं लिख सकता हूं E1 by sorry V minus E1 by R1, ठीक है। ये उधर चला जाएगा, वो इधर आ जाएगा, तो E1 माइनस V, ये उधर चला गया, ये इधर आ गया, तो आ गया E1 minus V by R1, ये I1 की वैल्यू हो जाएगी, प्लस I2 की वैल्यू हो जाएगी E2 minus V by R2। अगर आप डायरेक्ट नहीं लिख पा रहे हो तो उसको दो स्टेप में कर सकते हो, यहां से पहले I1 की वैल्यू निकाले, यहां से पहले I2 की वैल्यू निकाले, और I1 की वैल्यू यहां पुट कर दिए, I2 की वैल्यू यहां पुट कर दिए। मैं अगेन फिर से बता दे रहा हूं, मैं इज्जत से इसको नहीं लिख रहा हूं, इज्जत से आपको प्रॉपर लिखना पड़ेगा। Applying this, doing this, putting value of I1 and I2 from here to there, है ना, सारी बातें आपको बहुत अच्छे से इज्जत से कॉपी में लिखनी पड़ेगी अगर आपको डेरिवेशन आता है बोर्ड्स में तो।
आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब तो क्या करें सर, एलसीएम ले लूं, एलसीएम ले लूं पक्का? चलिए एलसीएम ले लेते हैं, फिर वी वाला टर्म एक साइड लेकर के जाएंगे। हाँ, यहां से भी आई की वैल्यू निकाल लेता हूं, यहां से भी क्या करता हूं, आई की वैल्यू, यहां से आई की वैल्यू आ जाएगी E equivalent minus V by R equivalent. अब I is equal to ये फॉर्मेट है, इसको भी इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करने की कोशिश करूं तो अगर मैं इसको इस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दूंगा तो E इक्विवेलेंट और R इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी, आ जाएगी, यस और नो। चलो तो अब इसको कन्वर्ट करना है, नेक्स्ट पेज में ले जाए इसको लेके, ठीक है, तो इसको लिख लेता हूं वहां पर, ठीक है। तो क्या लिखूंगा, I is equal to E one minus V by R one plus E two minus V by R two. इसको मेरे को किस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, I is equal to E equivalent minus V by R equivalent, इस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है। तो I is equal to, अगर मैं नीचे ले लूं तो आर वन आर टू हो जाएगा, ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा E one R two minus V R two plus E two R one plus E two R one minus V R one, हो गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया। फिर I is equal to V वाले टर्म जो है उनको पूरे को उधर ले जाके कॉमन निकाल लूं दोनों में से, मतलब V को कॉमन निकाल लूं और ये E वाले टर्म एक साथ लिख दूं, E one R two plus E two R one. मैं ऐसा क्यों कर रहा हूं, क्योंकि मेरे को उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, मेरे को दिख रहा है कि मेरे को उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो E one R two plus E two R one minus V common ले लिया तो R one plus R two upon R one R two. अब मेरे को क्या करना है यहाँ पर, देखो ये तो ई इक्विवेलेंट कुछ ना कुछ आएगा, नीचे आर इक्विवेलेंट आएगा, वहां पर वी के आगे पीछे कुछ नहीं होना चाहिए, है ना, बस माइनस होना चाहिए। माइनस वी के अलावा जो भी है, तो ये R one plus R two ये हटाना है, अरे इसको उस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना है तो आर वन आर टू हटाना है, तो डिवाइड कर देता हूं ऊपर नीचे दोनों R one plus R two से डिवाइड। तो dividing both up and dividing both numerator and up and down मत लिखना, dividing both numerator and denominator by R one plus R two. तो देखो I इक्वल टू क्या हो जाएगा, E one R two upon R one plus R two, ठीक है, ठीक है क्या सही किए हैं ना अपन, कुछ गड़बड़ थोड़ी किए हैं, नहीं सही किए लग रहा है। Plus E two R one upon R one plus R two minus V, cut गया वो, R one plus R two upon R one R two upon R one plus R two. ये पूरा का पूरा इस फॉर्मेट में कन्वर्ट हो गया। देखो I is equal to E equivalent minus V by R equivalent, हो गया कन्वर्ट। देखो ये पूरा E इक्विवेलेंट और ये पूरा R equivalent same format में आ गया। तो comparing both the equation, comparing both the equation we get, we get E equivalent equal to E one R two upon R one plus R two plus E two R one upon R one plus R two.
इसी को और फॉर्मेट अगर अलग करोगे तो R1 plus R two से दोनों को डिवाइड कर सकता हूँ ऊपर नीचे, है ना? R1 plus R two से डिवाइड करूँगा तो क्या आ जाएगा ई इक्विवेलेंट की value E one by R one upon one by R one plus one by R two ठीक है? और one by R one plus one by R two common plus यहाँ से आ जाएगा E two by R two देखो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर दोनों को किससे डिवाइड कर रहा हूँ? R one R two multiply R one into R two तो यहाँ अपॉन में R one into R two करूँगा तो one by R two one by R one हो जाएगा और ऊपर अपॉन are one are to से तो are to are to cut गया आर वन आ गया तो E one by R one और यहाँ पर आ गया E two by R two और नीचे आ गया one by R one plus one by R two तो ये फॉर्मूला आप ऐसे याद रख सकते हो। अब ये जितने भी हो plus E three by R three plus add करते जाना, ठीक है? तो ये आपका फाइनल फॉर्मूला आ गया ई इक्विवेलेंट का और फाइनल फॉर्मूला आ गया आर इक्विवेलेंट का क्या आ गया? आर इक्विवेलेंट का जो आपका फाइनल फॉर्मूला आ गया वो क्या आ गया? R one R two upon R one plus R two one upon R equivalent करूँगा तो रेसिप्रोकल हो जाएगा। तो वन अपॉन आर इक्विवेलेंट की वैल्यू आ जाएगी R one R two by R one R two मतलब one by R two plus one by R one मतलब one by R one plus one by R two ठीक है? तो आर इक्विवेलेंट का तो फॉर्मूला अपन को पता ही था पैरेलल के केस में, वही आया, है ना? जितने भी इंटरनल रेजिस्टेंस है सबको आर इक्विवेलेंट का फॉर्मूला लगा दो पैरेलल वाला। और ईएमएफ के लिए क्या करेंगे? इक्विवेलेंट ईएमएफ के लिए E one by R one plus E two by R one so on upon one by R one plus one by R two plus so on ठीक है? तो अब आपको जो याद रखना है डेरिवेशन तो आपको NCERT के हिसाब से करना ही है, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में आ सकता है। बट न्यूमेरिकल के लिए जो आपको याद रखना है न्यूमेरिकल के लिए आपको क्या याद रखना है? ई इक्विवेलेंट होगा। E one by R one plus E two by R two plus so on upon one by R one plus one by R two plus so on ठीक है? और वन बाई आर इक्विवेलेंट का formula one by R one plus one by R two plus and so on ये बात याद रखनी है नींद में भी। और डेरिवेशन भी इजी था बहुत, है ना? दो बार करोगे तो तीसरी बार एकदम रटा जाएगा अच्छे से। ठीक है? तो सीरीज और पैरेलल का हो गया डेरिवेशन। एक सड़ा सा क्वेश्चन कर लेते हैं, इजी सा मतलब, ठीक है? एक इजी सा क्वेश्चन। नोट्स बना रहे हो ना वीडियो देख देख के, पक्का? चलो तो एक सिंपल सा सवाल कर लिया जाए कि नहीं? हम्म करो। चलो बहुत समय दे दिया मैं, इधर देखो, ठीक है? अब देखो ई इक्विवेलेंट क्या होगा? E one by R one plus E two, तो माइनस सिक्स है, minus six by six, minus क्यों लगा समझ में आ गया, एक का इधर मुंह एक का उधर, एक इधर प्लस है एक उधर, अपॉन ये इधर वाले को प्लस माना हूं, अपॉन अच्छा sorry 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 इधर देखो इधर देखो। ये क्या कर रहा हूँ मैं?
वही तो।
पहले तो ये दोनों सीरीज़ में है।
हाँ।
हाँ।
सीरीज़ में इन दोनों का इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा? तीस माइनस छह,
चौबीस।
चौबीस।
चौबीस, कितना हो जाएगा?
चौबीस।
चौबीस।
चौबीस। और रेजिस्टेंस कितना हो जाएगा? बारह। हो जाएगा? अब ये इसके साथ कितना जुड़ा हुआ है? चौबीस और चार। चौबीस और चार तो कितना हो जाएगा? चौबीस बाई बारह प्लस चौबीस बाई चार।
ले। क्या हुआ?
ओपीएस बंद कैसे हो गया अपने आप? आ गया। चौबीस बाई चार अपन एक बाई बारह प्लस एक बाई चार, ठीक है? तो कितना हो जाएगा? ट्वेल्व टू जा six six plus two eight upon इसको करोगे एलसीएम तो वन बाई थ्री तो ऊपर आ जाएगा इंटू थ्री एट थ्री जा चौबीस। नेट ईएमएफ चौबीस और नेट रेजिस्टेंस तीन, आया?
कहाँ मिल गए भाई छह बच्चे आपको?
चलो based on common sense Kirchhoff's rule जल्दी से सुनो एकदम पूरा अच्छे से, है ना? किरचॉफ्स रूल कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड है। भाई एकदम कॉमन सेंस एक बात बताओ, अगर ऐसा कोई जंक्शन है, ये जंक्शन है ना, एक से ज़्यादा वायर आके जुड़ रहे हैं, इसको जंक्शन अगर यहाँ से दो एम्पियर आ रहा है, यहाँ से तीन एम्पियर आ रहा है तो यहाँ कितना जाएगा? ताकि नेट क्या हो जाए? ज़ीरो क्योंकि ये अकेला ही जो जो जंक्शन है, वो तो चार्ज को स्टोर करके नहीं रख सकता। जितना चार्ज आया उतना चला गया, है ना? पर सेकंड जितना चार्ज आया उतना चला गया मतलब जितना करंट आया उतना चला गया। इसी को बोलते हैं Kirchhoff's law Kirchhoff's current law है ना? किरचॉफ्स करंट लॉ क्या बोल रहा है? मान लो ये जो आ रहा है करंट इसको आप प्लस बोल रहे हो, और ये जो जा रहा है इसको क्या बोल रहे हो? माइनस। तो three plus two minus five कितना हो गया? ज़ीरो। तो sum of all the current is zero. और यही क्या है? Kirchhoff's current law Kirchhoff's current law. Junction में जंक्शन में अगर 10, 15, 20 वायर से भी करंट आ रहा है, अगर आ रहा है और जा रहा है, तो जाने वाले को अगर माइनस बोलो, आने वाले को प्लस, तो उन सबका जो आप समेशन करोगे, एडिशन करोगे, वो कितना होगा? ज़ीरो। और ये तो भाई कॉमन सेंस है, तो इसलिए तो मैंने बोला Kirchhoff's law is based on common sense कि भैया कोई भी एक जंक्शन में sum of all the current is zero. तो आप कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन करना है तो क्या मान लो कि भाई हर साइड से करंट जंक्शन में आ रहा है और उन सबका सम को क्या कर दो? ज़ीरो। बात समझ में आई? और अब देखो एक और होता है किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, वो भी कॉमन सेंस, कॉमन सेंस। एक बात बताओ, मान लो ये कोई सर्किट है, कैसा भी सर्किट है, है ना, और यहाँ पर ऐसे और बहुत सारा चीज दिया हुआ है, और मैं अगर इस पॉइंट की बात करूँ तो इस पॉइंट का कोई पोटेंशियल फिक्स होगा?
है ना?
जी।
तो अगर मैं इसी पॉइंट के पोटेंशियल में इसी पॉइंट का पोटेंशियल माइनस कर दूँ तो क्या आएगा? ज़ीरो। तो वही जब आप पूरे एक सर्किट में पूरा यहाँ से अगर मैं गोल घूम के वापस यहाँ तक का सारा पोटेंशियल ऐड करूँगा तो कितना आना चाहिए?
ज़ीरो।
ज़ीरो। क्योंकि भैया सेम पॉइंट का सेम पॉइंट से पोटेंशियल डिफरेंस कितना होता है? ज़ीरो। तो मतलब यहाँ से अगर मैं ऐड करूँगा इसका पोटेंशियल डिफरेंस इसका इसका साइन के साथ, किसके साथ? जैसे यहाँ पर भी साइन के साथ था, अगर आने वाले को प्लस बोल रहे हो, जाने वाले को माइनस, तो सारा सम क्या था? ज़ीरो। वैसे यहाँ पर भी पोटेंशियल ड्रॉप आपको प्रॉपर साइन के साथ प्लस माइनस प्लस माइनस लोगे तो पूरे लूप में जितना भी वोल्टेज है उन सबका सम कितना होगा? ज़ीरो। इसी को बोलते हैं किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। और किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ को लूप लॉ भी बोलते हैं क्योंकि ये हमेशा एक लूप में लगेगा, क्लोज लूप होना चाहिए। और किरचॉफ्स करंट लॉ को जंक्शन लॉ भी बोलते हैं क्योंकि ये खाली कहाँ पर लगता है? जंक्शन में। बात समझ में आई? इतना इजी है केसीएल केवीएल, लेकिन इसका सवाल इतना इजी नहीं होगा। कराऊँगा भी आप लोगों से सवाल, है ना? चलो आगे, ठीक है। अब सवाल इजी से स्टार्ट करें, सवाल एकदम इजी से, एकदम इजी, मतलब एकदम बच्चों वाले सवाल।
एकदम इजी
अब देखो सिंपल सी बात है, देखो यहाँ पर देखो कैसे लगाओगे केसीएल केवीएल, कैसे लगाना है ये सिखा रहा हूँ ताकि एक्सरसाइज के क्वेश्चंस और अपने एग्जांपल क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाओ, है ना। और आज का होमवर्क पहले बता दे रहा हूँ, कल लाइव क्लास में क्या डिस्कस होगा मैं आपको पहले बता दे रहा हूँ। यहाँ तक आने वाले हर एक एक एग्जाम्पल, कितने एग्जाम्पल हैं? एक भी नहीं है मत बोलना।
इधर देख लो।
3.1, 3.2, है ना, फिर उसके बाद क्या है 3.3, 3.4, फिर उसके बाद क्या है 3.4, 3.4, 3.5, 3.5, 3.5, 3.5, 3.6, 3.7, 3.7 तक होमवर्क।
बस।
पहले बता दूँ मैं होमवर्क, जो आज ये वीडियो देख रहे होंगे, है ना, अगर आप इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में जाने से पहले आप ये होमवर्क करेंगे, अटेम्प्ट करेंगे, NCERT, NCERT class 12th की फिजिक्स का, है ना, एग्जाम्पल्स आप करेंगे चैप्टर इलेक्ट्रिसिटी का। कौन सा चैप्टर है? Chapter number third, chapter number third current electricity का एग्जाम्पल्स आप करेंगे वन से लेकर के सेवन तक।
third.
सात क्वेश्चन ये कल के लिए होमवर्क है, और जो भी ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं करेगा उसको पाप पड़ेगा। और जो यहाँ पर बैठे हुए हैं और जो अगर ये होमवर्क नहीं करेंगे तो हर एक सवाल के लिए 20 बार उठक बैठक करेंगे लाइव।
लाइव का नहीं लाइव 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 सुनेंगे हम।
आप रिकॉर्ड करते हो। रिकॉर्ड में भी एडिट से पहले।
हाँ, तो इन फ्रंट ऑफ कैमरा,
नहीं नहीं नो
ना।
है ना, यही जगह पे आपको मैं जगह दिखा देता हूँ,
चांस ही नहीं है। भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला।
देख लो ये सर की।
भाई और उनकी बहन ऐसा कुछ नहीं होने वाला है।
आपको बस
आपका ऐसा
यहीं पर कल ये लोग उठक बैठक करेंगे अगर ये सात क्वेश्चन होमवर्क करके नहीं आते हैं तो।
इस पर ऐसा नहीं दिखने वाले।
ठीक है, चलो अब आगे बढ़ते हैं। ये होमवर्क दे दिया मैंने, होमवर्क आप लोगों को याद हो गया होगा। चलो अब क्वेश्चन करते हैं, इजी इजी क्वेश्चन, एकदम इजी क्वेश्चन है ना, एकदम इजी क्वेश्चन। मान लो इस पॉइंट का पोटेंशियल है 200 वोल्ट और ये है 20 ओम। मान लो भैया ये पॉइंट का पोटेंशियल है 50 वोल्ट और ये पॉइंट का पोटेंशियल है जीरो और यहाँ पर रेजिस्टेंस है मान लो सौ ओम। ठीक है, तो आपको बताना है कि भैया ये पॉइंट का पोटेंशियल कितना होगा। तो अब बताओ, अब देखो मैं ये करके दिखा रहा हूं पहले खुद से ये क्वेश्चन एक को। आपको क्या बोला है कि सेंटर पॉइंट में तीनों पॉइंट का, इस पॉइंट का पोटेंशियल है 200, इस पॉइंट का पोटेंशियल 50, इस पॉइंट का पोटेंशियल है जीरो। आपको बोला है कि भैया सेंटर में क्या पोटेंशियल होगा, तो आप बोलो कि मान लेते हैं, मान लेते हैं सेंटर में पोटेंशियल कितना है वी। मान सकते हैं क्या? कोई बुरा तो नहीं मानेगा? मानोगे तो मानते रहो। चलो तो अब यहाँ का पोटेंशियल मैंने मान लिया V। अब मैं मान ले रहा हूं यहां से जो करंट आ रहा है वो I1, यहां से जो करंट आ रहा है I2, यहां से जो करंट आ रहा है वो I3।
रेजिस्टेंस कितना है ये वाला? दूसरा
अच्छा इसका रेजिस्टेंस दिया था ना?
नहीं दिए।
नहीं दिया था। इसका रेजिस्टेंस मान लो पांच ओम, ठीक है, इसको भी दस ओम मान लेते हैं, चलो इसको भी दस ओम मान लेते हैं। चलो यहां से करंट माना I1, यहां से करंट माना I2, यहां से करंट माना I3। तो सिंपल किरचॉफ्स करंट लॉ क्या बोलता है, sum of all the current is zero, मतलब I1 plus I2 plus I3 is zero. अब I1 की वैल्यू कितनी होगी, I1 की V by R होगी, तो पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा 200 माइनस V। 200 माइनस V क्यों मान रहा हूं, क्योंकि मैं मान रहा हूं कि करंट इधर आ रहा है, तो इसलिए मैंने क्या माना 200 minus V, 200 minus V, total potential drop upon resistor B, V by R is your I plus I2 current, I2 current कितना हो जाएगा 50 माइनस V। हो सकता है V 50 से ज्यादा हो तो वो अपने आप आ जाएगा। अभी तो आपने क्या माना कि 50 से करंट इधर आ रहा है V की तरफ, मतलब 50 ज्यादा और V कम। अगर V 50 से कम नहीं होगा तो अपने आप आंसर आ जाएगा, आपको कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आप खाली क्या लोगे 50 माइनस we. क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अपन ने करंट इधर माना, उधर मानते, अगर इसमें करंट उधर मानते तो V माइनस फिफ्टी लेते। Is that clear? 50 minus V by five plus यहां पर करंट देखो जीरो माइनस वी, इधर मान रहे हैं तो मैं मान रहा हूं कि वी जो है वो जीरो से भी क्या है कम, नहीं होगा तो अपने आप आ जाएगा, समझ में आ रहा है ना। तो zero minus V by ten is equal to zero, सारे करंट का सम जीरो हो गया है ना। अब डिवाइड कर देते हैं twenty, two hundred by twenty, ten minus V by twenty plus ten minus V by five plus, plus नहीं minus V by ten equal to zero, ठीक है। तो v कॉमन निकाल लेंगे तो one by twenty plus one by five plus one by ten is equal to twenty.
तो LCM twenty one plus four plus two, ठीक है, कितना हो गया? सेवन। तो twenty into twenty, four hundred by seven, V की वैल्यू कितनी आ गई? Four hundred by seven ohm, sorry ohm बोल रहा हूँ, वोल्ट। यहाँ का पोटेंशियल आ गया। अब पोटेंशियल आ गया तो तीनों सर्किट में करंट भी आ जाएगा। तो ये सिंपल सा केसीएल लगाना, किरचॉफ्स करंट लॉ लगाना, मतलब सब जगह से करंट मान लो अंदर आ रहा है तो उस हिसाब से पोटेंशियल मान लो और कर दो। चलो देखो, अब यहाँ पर करंट निकालने का दो तरीका है। एक तो सिंपल वाला केवीएल बिना लगाए, क्योंकि इस क्वेश्चन में केवीएल नहीं भी लगाओगे तो भी चलेगा, है ना। 50 उधर और ये 10 भी उधर ही, तो दोनों ऐड हो जाएगा, 50 प्लस 10 60 हो जाएगा, है ना। तो टोटल वोल्टेज 60, टोटल रेजिस्टेंस 10, तो 6 एम्पियर का करंट आना चाहिए, है ना। इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट कर सकते हो, इसमें केवीएल का काम नहीं है, लेकिन केवीएल लगा के देखते हैं। केवीएल से कैसे लगाना सीखना है ना, कैसे लगाते हैं, क्योंकि कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन में तो लगाना ही पड़ेगा। अगर साथ में मैं एक और लूप यहाँ पर दे दूं, फिर आप नॉर्मली इसको नहीं कर पाओगे, है ना। फिर या तो केसीएल केवीएल कुछ कुछ ना कुछ लगाना पड़ेगा। तो अब मान लेते हैं सबसे पहले, ऑब्वियसली दोनों का रेजिस्टेंस इधर ही है, दोनों का डायरेक्शन उधर ही है, तो करंट ऐसे ही मान लेते हैं। कितना मान लेते हैं? आई। पूरे में करंट कितना जा रहा है? आई। अब मैं किसी भी एक पॉइंट से चालू करना है, अब इस पॉइंट से चालू करूं, घूम फिर के किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ बोलता क्या है? किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ बोलता है किसी भी लूप में किसी भी पॉइंट से स्टार्ट करके आप गोल घूम के वापस वहीं तक पहुंचो, सारे का पोटेंशियल ऐड करते हुए, तो टोटल सम कितना आएगा? जीरो। तो मान लो मैं इस पॉइंट से स्टार्ट कर रहा हूं, मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर। और ये बात याद रखना, एकदम पास आओ पास आओ सबको, एकदम ध्यान से सुनना। क्या बात है कि अगर मान लो आप उधर जा रहे हो, है ना, यहां से उधर जा रहे हो और करंट भी उधर जा रहा है, तो एक अगर रेजिस्टेंस है आर, तो इसके बाद पोटेंशियल ड्रॉप I R होगा। अगर एक रेजिस्टेंस है आर और उसमें से करंट जा रहा है आई, तो उसके अबाउट पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा? I into R, V is equal to I R, I into R. अब प्लस लेकी माइनस, तो आप जिधर जा रहे हो, अगर करंट भी उधर जा रहा है मतलब पोटेंशियल कम हो रहा है, तो आप क्या लोगे? माइनस। लेकिन करंट आपके तरफ आ रहा है और आप उल्टा जा रहे हो, मतलब आप हायर पोटेंशियल की तरफ जा रहे हो, तभी तो हायर से लोअर की तरफ करंट फ्लो करता है ना, तो आप क्या करोगे? प्लस। तो आपको क्या याद रखना है कि अगर आप जिधर जा रहे हो करंट भी उधर जा रहा है तो माइनस, और आप जिधर जा रहे हो उसके विपरीत करंट आ रहा है तो प्लस I R, है ना। तो अब देखो मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर जा रहा है, तो मैं क्या लूंगा? माइनस आई आर, मतलब minus four I, minus four I, ठीक है क्या? ये कहां, यहां लिखना है ना, सॉरी, माइनस फोर आई। यहां से गया यहां, यहां पहुंच गया। अब यहां के बाद फिर एक रेजिस्टेंस आया, तो फिर क्या लिखूंगा? माइनस टू आई। मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर जा रहा है। अब एक और बात याद रखना, जब भी आप नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ जाएंगे तो प्लस होगा ये भी, और जब भी आप उल्टा कर रहे हैं पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहे हैं तो क्या होगा? नेगेटिव। याद रहेगा। बेसिक बेसिक छोटी छोटी चीज है कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड, वो भी बता दे रहा हूं, ध्यान से याद रखना। अब बताओ मैं नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा हूं तो प्लस टेन लिखूंगा कि माइनस टेन?
प्लस
प्लस टेन। फिर यहां पर मैं नीचे जा रहा हूं, करंट भी नीचे जा रहा है, तो माइनस फोर आई। फिर नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जा रहा हूं तो प्लस फिफ्टी की माइनस फिफ्टी?
माइनस
ठीक।
अरे भैया नेगेटिव से पॉजिटिव प्लस फिफ्टी वापस उसी पॉइंट में आ गया तो सबका सम कितना होगा?
अच्छा अच्छा नेगेटिव
ज़ीरो। तो अब देखो minus four minus two minus four minus ten I is equal to minus sixty minus ने माइनस को मार दिया आई की वैल्यू सिक्स एम्पियर वही आना था। तो उसी को, अब इसमें तो ज़रूरत नहीं था केवीएल में, लेकिन अगर मैं दो तीन लूप लगा दूँ तो फिर तो केवीएल की ज़रूरत आ जाएगी, बिना केवीएल के सॉल्व कर पाओगे? कर पाओगे क्या बच्चों? नहीं नहीं। अब बताओ, अब यहाँ पर अगर मैं बोलूँ नॉर्मल सारी वैल्यूज़ दे दूँ कि भैया यहाँ कितना करंट है, यहाँ कितना है, सारा निकालो तो अब यहाँ पर आपको केवीएल लगाना पड़ेगा। Is that clear है ना? तो जैसे मान लो अगर ये मैं बोल देता हूँ कि ये है आपका टेन वोल्ट है ना? ये है आपका फिफ्टी वोल्ट और ये भी है आपका, ये भी है आपका मान लो बीस वोल्ट है ना? ये है पाँच ओम, ये है दस ओम, ये है बीस ओम, ये है दो ओम, ये है आठ ओम, ठीक है? ये है पंद्रह ओम, इसको पंद्रह कर देते हैं। हाँ और ये बीच वाले भाई साहब को दे देते हैं दस ओम। तो आप बताओ यहाँ पर से करंट कितना जाएगा? तो अब करंट, अब एक बात बताओ, अब इसमें आपको क्या लगाना है? किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ, लूप दिख रहा है। अब आप खाली direct V equal to R लगा ही नहीं सकते क्योंकि एक जगह से दो जगह सर्किट जा रहा है ना बीच में। अब ये रेजिस्टेंस ये रेजिस्टेंस ना सीरीज़ में है ना पैरेलल, कैसे सॉल्व करोगे? तो अब यहाँ पर आपको केवीएल लगाना पड़ेगा, किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ। लेकिन किरचॉफ्स वोल्टेज लॉ लगाने के लिए करंट हर ब्रांच में आपको लेना चाहिए I one I two I three. तो आप मानोगे, मान लो इसमें आप क्या मान रहे हो कि करंट ऐसे जा रहा है, मान लोगे? अगर ऐसे मानोगे तो पूरे सर्किट में क्या मान लोगे? I one. यहाँ पर कैसे मान लोगे? ऐसे मानोगे कि ऐसे? जैसे आपको मानना है। मान लो ऐसे जा रहा है करंट, तो यहाँ क्या बोलोगे? I to. अब यहाँ से I one आया, यहाँ से आई टू, तो यहाँ कितना जाएगा? I one plus I two. तो आपने जब ये लिखा कि यहाँ से I one आ रहा था, यहाँ से आई टू और यहाँ गया I one plus I two, मतलब आपने क्या लगा दिया? किरचॉफ्स जंक्शन लॉ, मतलब किरचॉफ्स करंट लॉ लगा दिया ना कि करंट नेट सम कितना है? ज़ीरो। तो आप या तो ये लगा दो या यहाँ पर I three मान लो, फिर लिखना पड़ेगा I one plus I two equal to I three. समझ में आ रहा है? या आप डायरेक्ट यहाँ I one आया, यहाँ आई टू, तो यहाँ से कितना गया? I three. अगर वहाँ से नहीं जा रहा होगा तो अपने अपने नेगेटिव वैल्यू हो जाएगी, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप बस ये मानो, अच्छा इस सर्किट में इधर माने हो पूरा सर्किट में उधर रहेगा, इस सर्किट में इधर माने हो पूरा सर्किट में वैसे ही रहेगा। फिर सॉल्व करो, दो की इक्वेशन बनेगी, दो unknown, I one I two दो अननोन है, आ जाएगा। करो सॉल्व जल्दी से।
चलो इधर देखो, बहुत समय हो गया। यहाँ करंट मान लिया I one, यहाँ करंट मान लिया आई टू, दोनों में केवीएल लगा दे, दो इक्वेशन बनेगी, दो अननोन सॉल्व करेंगे, काम खत्म, है ना। चलो यहाँ से स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ से उधर जा रहा हूँ, नेगेटिव से पॉजिटिव, तो प्लस टेन, ठीक है। फिर मैं उधर जा रहा हूँ, करंट भी उधर, उधर ही माने ना करंट, तो मैं उधर जा रहा हूँ, करंट भी उधर, तो माइनस टू आई वन, यहाँ पे पूरे सर्किट में करंट I one माने, यहाँ पूरे सर्किट में करंट आई टू, तो यहाँ से जो करंट जा रहा होगा वो कितना जा रहा होगा, I one plus I two, यहाँ से करंट जा रहा होगा, है ना। चलो तो ठीक है, फिर अब अपन मैं वहां जा रहा हूँ, करंट भी उधर जा रहा है, तो फिर होगा minus ten into current I one plus I two. फिर यहाँ मैं इधर जा रहा हूँ और करंट भी इधर जा रहा है, ऐसे ही माना ना मैंने, तो करंट भी इधर जा रहा है, तो फिर minus eight I one equal to zero. तो इसको एक बार सॉल्व कर लेते हैं पहले थोड़ा सा। तो टेन
यहाँ पे टेन I one नहीं ले लेंगे एक बार के लिए।
कहाँ
बीच वाले में कि बीच वाले में दोनों।
बीच वाले में या तो I three ले लो, फिर लिखोगे बाद में I three equal to I one plus I two value put करोगे। आई क्यों मानो, हाँ आई मानना है तो आई मान लो, फिर I equal to I one plus I two लिखोगे ना बाद में, तो यही तो वैल्यू पुट करोगे, है ना। तो अब देखो यहाँ पर ten minus two I one minus ten I one minus ten I two minus eight I one equal to zero. तो I one I one I one add हो जाएगा, तो minus twenty I one, ten minus twenty I one minus ten I two equal to zero. एक जीरो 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 भी काट दूं, है ना। तो एक्चुअल में ये एक जो इक्वेशन बनी वो क्या बन गई, one minus two I one minus I two equal to zero. अब एक और इक्वेशन यहाँ पर लगाएं केवीएल, इस पॉइंट से मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर, तो माइनस पंद्रह आई, माइनस पंद्रह आई टू। फिर मैं पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जा रहा हूं, तो माइनस ट्वेंटी, नेगेटिव से पॉजिटिव जाते हैं तो प्लस, पॉजिटिव से नेगेटिव जाते हैं तो माइनस। अरे मैं यहां से यहां जा रहा हूं, पोटेंशियल कम हो रहा है ना, तो माइनस ट्वेंटी। फिर मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर, तो माइनस फाइव आई टू, फिर नेगेटिव से पॉजिटिव प्लस फिफ्टी, फिर मैं उधर जा रहा हूं, करंट भी उधर, माइनस टेन आई टू, फिर मैं नीचे जा रहा हूं, करंट भी उधर, minus ten I one plus I two equal to zero. उसी पॉइंट में पहुंच गया जहां से स्टार्ट किया था। तो अब देखो फिफ्टी माइनस ट्वेंटी थर्टी लिखा गया, ठीक है, I two I two I two, और यहां पर से भी आ जाएगा माइनस टेन आई टू, तो माइनस कितना हो जाएगा पंद्रह, पांच, बीस, बीस, दस, तीस, दस, चालीस, माइनस चालीस, माइनस चालीस I two minus ten I one equal to zero, zero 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 cut गया, तो ये इक्वेशन बन गई three minus I two minus minus four I two minus I one equal to zero, ये बन गई। और एक इक्वेशन वहां से थी one minus two I one minus I two equal to zero.
हाँ ठीक है? अब बस यहाँ से I one की वैल्यू उठा के यहाँ पर पुट कर दूँ। यहाँ से I one की वैल्यू कितनी हो जाएगी? Three minus four I two यहाँ पुट कर दूँगा तो one minus two into three minus four I two minus I two equal to zero. तो one minus six plus eight I two minus I two तो सेवन आई टू लिख दूँ is equal to zero.
Eight I two.
One minus six मतलब माइनस फाइव, उधर जाएगा तो फाइव। आई टू की वैल्यू आ गई फाइव बाई सेवन।
Five point seven.
अब आई टू की वैल्यू किसी भी इक्वेशन में पुट कर दो, आई वन की वैल्यू हो जाएगी। ठीक है, लंबा था थोड़ा सा कैलकुलेशन, लेकिन क्वेश्चन था इजी, सिंपल केवीएल लगाना था। कितना आया था तुम्हारा आई टू?
नहीं मैं I one ले लिया था जो अलग अलग लूप में पूरा
गलत कर दिए बस। चलो कल के लिए होमवर्क दे देता हूँ, दो वही वाले क्वेश्चन होमवर्क दे देता हूँ। सात क्वेश्चन तो वो होमवर्क है ही, एक दिल प्रॉब्लम दे देते हैं आप लोगों को, बैटरी वाला दिल। ठीक है, बीस वोल्ट, दस वोल्ट, साठ वोल्ट, दो ओम, दो ओम, दो ओम, ये हो गया क्वेश्चन नंबर वन। एक और क्वेश्चन दे देते हैं, क्वेश्चन नंबर टू।
One nine six seven eight.
आई की I one की वैल्यू।
हम्म, वही एक सवाल, यहाँ पर से करंट निकालो आई, और इसमें भी सवाल है यहाँ पर से करंट निकालो आई। दो सवाल कल के लिए, ठीक है।